डियर स्टूडेंट, आज मैं आपको आइसो प्रोडक्ट कर्व के बारे में आगे बता रही हूँ, जिसके अंतर्गत हम Factor Elasticity of Substitution का अध्ययन करेंगे। इसके अंतर्गत हम ये पढ़ते हैं कि जो साधनों की प्रतिस्थापन की दर है, वो लोच है, वो क्या होगी। उत्पत्ति के दो साधन हमने अभी तक आइसो प्रोडक्ट कर्व में यही पढ़ा था, जैसे कि इंडिफरेंस कर्व में होता है कि एक साधन के इस का की में वृद्धि करने पर, एक साधन के उपभोग में वृद्धि करने पर दूसरे साधन का त्याग करना पड़ता है। आइसो प्रोडक्ट कर्व में भी हम यही पढ़ रहे हैं कि जब हम एक निश्चित उत्पादन करने के लिए एक साधन में वृद्धि करते हैं तो दूसरे साधन का त्याग करना पड़ता है। वो क्या कहलाता है? प्रतिस्थापन कहलाता है। तो उत्पत्ति के दो साधनों के मध्य प्रतिस्थापन योग्यता की सुगमता की माप को साधन की प्रतिस्थापन लोच द्वारा मापा जाता है। दूसरे शब्दों में हम साधन की प्रतिस्थापन लोच साधनों के मध्य स्थानापन योग्यता को उस कोटि को मापती है जिसके अंतर्गत एक उत्पत्ति के साधन को दूसरी उत्पत्ति के साधन द्वारा प्रतिस्थापित किया जा सकता है। प्रोफेसर हिक्स के शब्दों में साधन की प्रतिस्थापन लोच उस स्थिति की माप है जिसमें अन्य उत्पत्ति साधनों के स्थान पर एक परिवर्तनशील साधन को प्रतिस्थापित किया जा सकता है। साधन की प्रतिस्थापन लोच को दो उत्पत्ति के साधन पूंजी और श्रम की सहायता से स्पष्ट किया जा सकता है। साधन की प्रतिस्थापन लोच का आधार तकनीकी प्रतिस्थापन की सीमांत दर M R T S L K, M R T S क्या है? मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन है ना। एल के क्या है? पूंजी और श्रम। इसकी जो प्रतिस्थापन की दर होगी वो क्या कहलाती है? एम आर टी एस कहलाती है। और एल के क्या है? पूंजी और श्रम है। यदि हम श्रम की मात्रा में वृद्धि करते हैं तो पूंजी का त्याग करना पड़ेगा, तो ये प्रतिस्थापन की दर होगी। अब इसके अंतर्गत एक फॉर्मूला दे रखा है M R T S L K का, delta K upon delta L, पूंजी की मात्रा में परिवर्तन अपॉन श्रम की मात्रा में परिवर्तन। आपने जब इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड पढ़ा था तो उसमें भी आपने <clears throat> यही पढ़ा था कि यदि हम मूल्य में परिवर्तन करते हैं तो मांग में कितना परिवर्तन होता है, उसके आधार पर हम मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन की गणना कर सकते हैं। साधन की प्रतिस्थापन लोच को इसी तकनीकी प्रतिस्थापन की सीमांत दर की सहायता से परिभाषित किया जा सकता है। तकनीकी प्रतिस्थापन सीमांत प्रतिस्थापन की दर, क्योंकि यहाँ पर तकनीकी सीमांत प्रतिस्थापन की दर है, marginal rate of technology substitution में परिवर्तन की प्रतिक्रिया के रूप में साधनों के बीच अनुपात में जो सापेक्षिक परिवर्तन होता है उसे साधन की प्रतिस्थापन लोच कहते हैं। अब इसके बाद आता है रिज रेखाएं अथवा उत्पादन के आर्थिक क्षेत्र की सीमाएं, रिज लाइंस और boundaries for the economic region of production. अब रिज लाइंस क्या होती हैं? देखिए, जब भी उत्पादक उत्पादन करता है तो वो हमेशा किस स्थिति में रहना चाहता है? लाभ की स्थिति में रहना चाहता है। और लाभ की स्थिति कौन सी होगी इसके बारे में हम इसके अंतर्गत अध्ययन करते हैं। इसके अंतर्गत हम डायग्राम के द्वारा ये प्रदर्शित करेंगे कि उत्पादक को कितना उत्पादन करना चाहिए। जब वो श्रम और पूंजी में प्रतिस्थापन कर रहा है तो प्रतिस्थापन की दर क्या होनी चाहिए और कौन सी स्थिति ऐसी होगी जबकि उत्पादक को लाभ प्राप्त होगा। समोत्पाद वक्र मानचित्र उत्पादक के लिए विभिन्न उत्पादन स्तरों को बताता है। समोत्पाद वक्र मानचित्र का प्रत्येक समोत्पाद वक्र बाएं से दाएं नीचे गिरता हुआ होता है। यदि उत्पादक दोनों उत्पत्ति साधनों अथवा किसी एक उत्पत्ति साधन में वृद्धि करता है तब निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि उत्पादक अपने स्तर में वृद्धि करता है। तो जब हम एक साधन से दूसरे साधन में प्रतिस्थापित होकर के मानचित्र पे हमने पढ़ा था कि आइसो प्रोडक्ट कर्व से आइसो प्रोडक्ट कर्व वन से टू पे जाता है तो उत्पादन में वृद्धि होती है, और टू से जब थ्री पे जाता है तो और अधिक उत्पादन में वृद्धि होती है। तो उसके अंतर्गत उत्पादक जब अपने दोनों साधनों में वृद्धि कर रहा है तो उत्पादन में भी वृद्धि होगी। तो वो कितना उत्पादन करे जिससे कि वो अधिकतम लाभ की स्थिति में रहे। किंतु समोत्पाद वक्र पर विभिन्न सहयोग समान उत्पादन देते हैं, क्योंकि एक साधन की वृद्धि करने के लिए उत्पादक को दूसरे साधन की मात्रा में कमी करनी पड़ती है ताकि उत्पादन स्तर स्थिर रहे। इसी कारण साधन X की Y के लिए तकनीकी प्रतिस्थापन की सीमांत दर M R T S X Y ऋणात्मक होती है। उत्पादन साधनों में एक अथवा दोनों साधनों में लगातार वृद्धि व्यवहार में एक बिंदु के बाद कुल उत्पादकता में वृद्धि के स्थान पर कमी आती है। अतः एक विवेकशील उत्पादक अपना उत्पादन उसी बिंदु तक करेगा जहाँ तक कुल उत्पादन में कमी ना हो। दूसरे शब्दों में समोत्पाद वक्र मूल बिंदु के सापेक्ष जहाँ तक उत्तल रहे वहाँ तक उत्पादन लाभप्रद होता है। मैंने आपको डेफिनेशन में भी बताया था कि हमेशा समोत्पाद वक्र क्या रहते हैं, ओरिजिन के कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन रहते हैं, मूल बिंदु के उत्तल होते हैं, वहाँ तक उत्पादन लाभप्रद है। समोत्पाद वक्रों का वह क्षेत्र जहाँ पर समोत्पाद वक्र मूल बिंदु के सापेक्ष उत्तल रहें, ऋजु रेखाओं का क्षेत्र कहलाता है। इस जो मैंने आपको रिज लाइंस के बारे में बताया है वो क्षेत्र कहलाता है। <clears throat> ऋजु रेखाओं के बीच के क्षेत्र को उत्पादन का आर्थिक क्षेत्र, इकोनॉमिक रीजन ऑफ प्रोडक्शन भी कहा जाता है। इस प्रकार कहा जाता है कि ऋजु रेखाएँ उत्पादन के आर्थिक क्षेत्र की सीमाएँ हैं। समोत्पाद वक्रों के केवल वे भाग जो ऋजु रेखाओं के बीच हैं उत्पादन के लिए उपयुक्त होते हैं। अब ये देखिए ऋजु रेखाएँ कौन सी हैं, ओ आर और ओ एस ऋजु रेखाएँ हैं जहाँ पर कि समोत्पाद वक्र I P one, I P two और I P three दोनों का कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन है, चाहे वो ए वन बी वन हो, ए टू बी टू हो या ए थ्री बी थ्री हो। अब आप देखिए इसमें आ, कितना उत्पादन होना चाहिए, के वन और एल वन ए बिंदु पर है और एन वन और एम वन बी बिंदु पर है, तो इतना उत्पादन I C one, I P one पर होना चाहिए। इसी तरीके से K two L two B B I I P two पर है और एन टू और M two I P two पर है, और इसी तरीके से के थ्री और L three I P three पर है और एन थ्री और M three I P three पर है। तो A one B one, A two B two और A three B three ridge lines के अंतर्गत आता है, ऋजु रेखाओं के अंतर्गत आता है, और ये स्थितियाँ वही होंगी जो कि अधिक से अधिक उत्पादन देंगी। इसके बाद हम आगे पढ़ते हैं। इन्हीं को स्पष्ट किया गया है। चित्र में ऋजु रेखाओं की व्युत्पत्ति समझाई गई है। चित्र से I P one, I P two, I P three तीन समोत्पाद रेखाएँ प्रदर्शित की गई हैं। समोत्पाद वक्र I P three के बाद बी थ्री पर X की ओ एम थ्री तथा Y की ओ एम थ्री मात्रा प्रयोग की जाती है। समोत्पाद वक्र I P three के बाद ए थ्री के बिंदु बी थ्री तक जाने में उत्पादक साधन X की अतिरिक्त इकाइयां प्राप्त करने के लिए साधन Y की इकाइयों का त्याग करता है। बिंदु बी थ्री के बाद समोत्पाद वक्र I P three बाएं से दाएं ऊपर चढ़ने लगता है और इस तरीके से ये जो है जी उत्पादक को नीचे समोत्पाद वक्र उपलब्ध होगा। इसके बाद आता है कि समोत्पाद वक्र में यही स्थिति बनी रहेगी। धन्यवाद।